Hello everyone, I am Chhavi from Daksh Academy Ladwa. आज हम haryana police की सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है जो वही आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, ये क्या है, डायरेक्शन से है। डायरेक्शन में क्या करना है, हमने पहले ही रूल बता रखा है आपको। क्या रूल है कि हमने हमेशा ही direction east west north south, यानी कि पूर्व पश्चिम उत्तर और दक्षिण, इसी तरीके से लेनी है। ठीक है, अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कमल उत्तर दिशा में 10 किलोमीटर चलता है। अब उत्तर दिशा किधर है हमारी, उत्तर दिशा ऊपर है, यानी कि हमने ऊपर की साइड की चलना है कितना, 10 किलोमीटर चला वो। ठीक है, उसके बाद वहाँ से वह 6 किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलता है, यानी कि यहाँ से वापस से वो दक्षिण दिशा नीचे की साइड है, तो यहाँ तक हम लगा लेते हैं 6 किलोमीटर। ठीक है ना। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, इसके बाद 3 किलोमीटर पूर्व दिशा में जाता है, 3 किलोमीटर। ठीक है, पूर्व दिशा किधर बैठेगी, यहाँ पर, हमने इसको 3 किलोमीटर यहाँ पर चलाया। ठीक है, उसके बाद तब वह मूल बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो मूल बिंदु तो उसका यहाँ है, क्योंकि यहाँ से उसने स्टार्ट किया था चलना और एंडिंग पॉइंट उसका यहाँ है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमें बतानी है कितनी है। देखिए 10 किलोमीटर तो पूरा था और 6 किलोमीटर इतना है, तो ये वाला पोर्शन 10 माइनस सिक्स करके निकल सकता है, यानी कि 4। तो 4 तो ये आ गई है, जो इतना स्पेस है ये 4 किलोमीटर है, और इतना स्पेस कितना आ गया, 3 किलोमीटर। तो हमेशा ही याद रखें, जब भी हम लेफ्ट राइट मुड़ते हैं तो वहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बनता है। 90 डिग्री एंगल आ जाता है तो हमेशा ही हमने ट्रायंगल में पाइथागोरस लगानी होती है। पाइथागोरस क्या है, हमारी कर्ण पर का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। ठीक है, अब यानी कि हमें ये वाली जो कर्ण विकर्ण है, ठीक है, हमने ये निकालना है, तो हम इसको x मान लेते हैं। x हमने माना तो आगे क्या है, रूट थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर। ठीक है ना, आंसर क्या आएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, आ गया ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर क्या आ जाता है, फाइव, यानी कि हमारा आंसर क्या है, फाइव किलोमीटर कि जो कमल है वो मूल बिंदु से पाँच किलोमीटर की दूरी पर है। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, ये क्या है, अल्फ़ाबेट से है। अल्फ़ाबेट में हमें सीरीज़ का यहाँ पर जो आने वाला टर्म है वो बताना है। ठीक है, ऐसे वाले क्वेश्चन में हम देखते हैं X Y Z A B C. देखिए इस वाले क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, डबल डबल सीरीज़ में कन्वर्ट कर लेंगे। ए से बी तक जा, डी तक जा रहे हैं, A B C D E F और फिर जी एच आई। तो ये तो हमारी सीरीज़ कंप्लीट हो गई है, क्योंकि हमने तो ये वाला टर्म निकालना है। अगर इस सीरीज़ से टर्म निकलता तो इससे नेक्स्ट वाला टर्म निकलता, बट हमें तो वो निकालनी ही नहीं है, तो हमें कौन सी सीरीज़ उठानी पड़ेगी, एक्स वाई जेड वाली। तो यहाँ से हम इसमें जा रहे हैं, एक्स से यू पर जा रहे हैं तो माइनस थ्री का गैप है, फिर यू से जा रहे हैं तो आर तक माइनस थ्री का गैप है, यानी कि उससे आगे जाएंगे तो फिर से हम वही टर्म फॉलो करेंगे, वही पैटर्न फॉलो करेंगे जो हमारा पीछे चला हुआ था, ठीक है ना। यानी कि आर में से जब हम माइनस थ्री, यानी कि आर की जो प्लेस वैल्यू है उसमें से हम माइनस थ्री कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या आएगा आपका ओ आ जाएगा। इसी तरीके से वाई से वी तक भी जा रहे हैं फिर माइनस थ्री हो रहा है, वी से फिर हम एस तक जा रहे हैं फिर माइनस थ्री है, और ऐसे ही एस पर जाएंगे तो minus three P O P आ जाएगा। सेम एज जेड के साथ होगा, जेड में माइनस थ्री करेंगे तो डब्ल्यू आ रहा है, डब्ल्यू में माइनस थ्री करेंगे तो टी आएगा, और टी में फिर से माइनस थ्री करेंगे तो हमारा ऑप्शन क्या बन जाता है, ओ पी क्यू। क्या ये कोई ऑप्शन में अवेलेबल है? बिल्कुल अवेलेबल है, ये सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। इतना क्लियर है? देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें बताना है कि त्रिभुजों की संख्या, इस फिगर में कितने त्रिभुज बने हुए हैं। देखिए एक सिंपल सी ट्रिक मैं आपको बताती हूँ। जब भी आपके पास कोई ट्रायंगल है, आप उसमें इस तरीके से उसको डिवाइडेशन कर देते हैं, तो यहाँ पर एक छोटी सी सिंपल सी ट्रिक है जो आपको ये बता देगी डायरेक्टली कि इसके अंदर कितने ट्रायंगल हैं। अभी तो ये फिगर बिल्कुल सिंपल है, ठीक है ना, लेकिन हम ट्रिक इसी में ही देखेंगे। वन और टू हमने इसके बेस पर लिख दिया, ठीक है। अब इन दोनों बेस को हमने क्या करना है, प्लस करना है, तो आंसर क्या आया, थ्री। यानी कि इस फिगर में थ्री ट्रायंगल्स प्रेजेंट है, यानी कि एक ये वाला, दो और एक ये बड़े वाला पूरा तीन। तो सेम प्रोसेस हम इस फिगर में लगाएंगे। देखिए एक पूरा ट्रायंगल है, जब इसको हाफ किया तो वन और टू दो बन गए बेस, तो यानी कि थ्री तो ये हो गए, लेकिन एक छोटे वाला भी तो है ये, इस छोटे वाले में वन और टू ये हो गए, तो टोटल कितने हो गए, फाइव, ठीक है। ऐसे ही फाइव यहाँ पे कर देते हैं, फाइव यहाँ पे कर देते हैं, टोटल कितने आ गए, five plus five plus five. But एक जो बड़े वाला ट्रायंगल है ये हमने कहीं पर भी काउंट नहीं किया। बड़े वाले ट्रायंगल को एक और काउंट करेंगे हम तो कितने बन जाएंगे टोटल, सिक्सटीन, यानी कि आपका बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इतना क्लियर है? आगे चलें, चलिए आगे क्वेश्चन में क्या करना है, क्रमानुसार लगाना है। देखिए सेंटी, डेका, किलो और डेसी, इनको क्रमानुसार लगाना है कि असेंडिंग ऑर्डर जिसको बोलते हैं आरोही क्रम, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है कि सबसे छोटे वाली यूनिट कौन सी होती है वो फर्स्ट नंबर पे आएगी और लास्ट वाली यूनिट कौन सी आएगी। इस तरीके से हमने इसको क्या है क्रमानुसार लगाना है। अब देखिए इसका एक रूल है, इसका छोटा सा रूल क्या है कि एक इसकी टेबल होती है, उसको हम टेबल को एक शॉर्ट फॉर्म में लर्न करते हैं, खड्डम डक्कम। उसको कैसे लिखेंगे हम, खड्डम डक्कम, ये लिखा, के मतलब किलो, एच मतलब हेक्टो, डी ए मतलब डेका, एम मतलब मीटर, ये क्या है आपकी बेसिक यूनिट है मीटर की, डी मतलब डेसी, सी मतलब सेंटी और एम का मीन्स यहाँ पर हो जाता है मिली। तो अब हमने इसके अकॉर्डिंग इसको सीरीज़ में लगाना है। तो देखिए इधर कहीं मिली तो प्रेजेंट है नहीं, तो ये तो कट हो गया। फिर आया सेंटी, यानी कि ये वाला नंबर सबसे पहले आएगा, जो फर्स्ट नंबर है वो सबसे पहले आएगा। तो हमने सीरीज़ में लिखा वन, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, डेसी, डेसी आता है। डेसी कौन सा है, फोर्थ नंबर पे है, यानी कि फोर्थ नंबर वाला सेकंड पोजीशन पे आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, ये यहाँ पर मीटर प्रेजेंट नहीं है, डेका प्रेजेंट है, यस। उसके बाद आता है डेका, डेका यानी कि जो सेकंड पोजीशन पे है वो हमारा थर्ड पोजीशन पे आ जाएगा और लास्ट में बचा क्या है, किलो। तो हमारी सीरीज़ क्या बन गई, वन फोर टू थ्री, ठीक है। यानी कि ऑप्शन क्या है, one four two three, C option यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हमने इसको किस में लगाया, असेंडिंग ऑर्डर में लगाया है, आरोही क्रम में लगाया, बढ़ता हुआ क्रम, यानी कि सबसे छोटी यूनिट हमने ली और उसके बाद कौन सी यूनिट आएगी, उसके बाद कौन सी यूनिट आएगी और लास्ट में यूनिट कौन सी आ रही है हमारी, किलो, ठीक है ना। क्लियर है इतना पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा फिफ्थ। देखिए, यदि थ्री इंटू थ्री एटीन, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, यहीं से सॉल्व ये अपने आप ही हो रहा है। देखिए थ्री इंटू थ्री हमने लिखा थ्री थ्री ज़ नाइन, अगर नाइन की मल्टीप्लाई मैं टू से कर रही हूँ तो क्या मिलता है हमें, एटीन मिलती है, ठीक है। ये यानी कि ये वाली कंडीशन फुलफिल हो जाती है। सेकंड में क्या है, फोर इंटू फोर मल्टीप्लाई टू करूँ तो थर्टी टू, ये वाली भी कंडीशन फुलफिल हो गई है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, मल्टीप्लाई टू करूँ तो नाइन्टी एट आएगा, ये भी कंप्लीट है। तो इसका मतलब क्या है, जो सिक्स इंटू सिक्स इन्होंने पूछा है उसमें हम सेम पैटर्न फॉलो करें, थर्टी सिक्स इंटू टू तो क्या आ जाता है, सेवेंटी टू, यानी कि ऑप्शन डी। इतना क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या है, वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द से नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। इनमें से चार ऑप्शन दिए हैं और शब्द क्या दिया है, सिग्निफिकेंट। इसको हमने पढ़ा सिग्निफिकेंट। अब चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से हमने बताना है कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता। अब देखिए ये लिखा हुआ है स्कैंट, गेंट, फैक्ट, तीनों ही क्या है, सिग्निफिकेंट में प्रेजेंट हैं, बट यहाँ पर ओ कहीं प्रेजेंट नहीं है। जैसे हम बोलते हैं सिग्निफिकेंट तो यहाँ पर ओ की साउंड कहीं पर भी नहीं आती, तो इसका मतलब बी ऑप्शन क्या है, सिग्निफिकेंट शब्द से नहीं बनाया जा सकता क्योंकि वहाँ पर ओ प्रेजेंट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुण विकास से तेज दौड़ता है। अरुण विकास से तेज दौड़ता है, हम इनको शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे। अरुण को मैं ए से प्रेजेंट कर रही हूँ और विकास को वी से। अरुण विकास से तेज दौड़ता है, यानी कि ये वाला जो साइन है ग्रेटर देन वाला बनाया है मैंने, यानी कि अरुण जो है तेज दौड़ता है विकास से, ठीक है, किंतु दिनेश जितना तेज नहीं, यानी कि जो दिनेश है डी से हम इसको डिनोट कर रहे हैं, दिनेश जितना तेज नहीं दौड़ सकता, यानी अरुण जो है दिनेश से कम दौड़ता है। उसके बाद दिनेश मोहन से तेज दौड़ता है। अब जो दिनेश है मोहन से तेज, यानी कि इनके बीच में कोई मोहन भी आएगा, ठीक है ना, मोहन से तेज दौड़ता है किंतु विक्रम जितना तेज नहीं, यानी कि विक्रम वी से डिनोट कर रहे हैं, विक्रम सबसे ज़्यादा तेज दौड़ता है। अब इन्होंने पूछा क्या है, सबसे तेज दौ-, कौन दौड़ता है, तो क्वेश्चन ही हमारा यही था कि सबसे तेज़ कौन दौड़ता है, यानी कि विक्रम। ऑप्शन में है प्रेजेंट, बिल्कुल है, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो गया। हमने इसको भी क्या है असेंडिंग ऑर्डर में ही लगाना था, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है हमारा सिटिंग अरेंजमेंट से है, ठीक है, हमने उसी तरीके से इसको लगाया है। उसके बाद देखिए सीरीज़ आई है 23, 46, ये जो लेटर्स दिए हैं हमने यहाँ का टर्म निकालना है, ठीक है। सीरीज़ में हमने देखा एकदम से जंप आ रहा है, यानी कि क्वेश्चन जो है हमारा इसमें जो नंबर्स दे रखे हैं वो एकदम से काफ़ी बढ़ रहे हैं। बढ़ने का मतलब क्या है कि हमारी सीरीज़ में जंप है इंक्रीमेंट में, ठीक है ना, इंक्रीमेंट हो रहा है, तो हम हमेशा ही अप्लाई क्या करेंगे, वहाँ पर मल्टीप्लाई अप्लाई करेंगे, यानी कि 23 में हमने मल्टीप्लाई 2 किया, 46 मिलता है, उसके बाद फिर से मल्टीप्लाई 2 किया 92, फिर से मल्टीप्लाई 2, यानी कि हमारी जो सीरीज़ है मल्टीप्लाई 2 वाली ही चल रही है, ठीक है। यानी कि 182 को जब हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल रहा है, 368, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट हो गया, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारा सीरीज का था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रामू की माता ने रामू से कहा, ठीक है, रामू की माता ने, अब यहाँ पर हम माँ को डिनोट कर रहे हैं, इसका बेटा कौन है, रामू, क्योंकि कहा है रामू की माता ने रामू से कहा, क्योंकि माता जो है रामू की जनरेशन से अपर जनरेशन की है, उसकी माँ है, तो हमने उसको अपर जनरेशन में रखा है। उसके बाद क्या कहा, मेरी माता का एक बेटा। अब इसकी माँ का भी एक बेटे की बात हो रही है, बेटा यानी कि माँ वाली जनरेशन, रामू की माँ वाली जनरेशन का आ गया, तो ये दोनों क्या हो गए हैं, बहन भाई हो गए हैं, ठीक है। रामू की माँ और उसकी माँ का बेटा कौन हो गया है, बहन और भाई का रिलेशन आ गया है। उसके बाद उन्होंने कहा मेरी माता का एक बेटा है जिसका पुत्र अजय है, यानी उनके बेटे का पुत्र जो है उसका नाम क्या है, अजय, ठीक है, अजय है। अजय का रामू से क्या संबंध है? अब देखिए जो ये रामू है, ये यहाँ इनका दोनों का रिलेशन क्या है, ये इसके मामा लगते हैं, ये जो उसकी माँ की माँ का बेटा है तो ये इसका मामा लगेगा, यानी कि अजय कौन लगा, राम, रामू का ममेरा भाई, मामा का लड़का, ठीक है। तो ऑप्शन क्या है, ममेरा भाई, बी। इन दोनों का रिलेशन पूछा था, रामू और अजय का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वेन डायग्राम से है, तीन इसमें डायग्राम दिए गए हैं, ये ट्रायंगल है, सर्किल और स्क्वायर दिया गया है। जो ट्रायंगल है वो लड़की को रिप्रेजेंट करता है और जो सर्किल है वो प्रशिक्षक को डिनोट करता है और जो स्क्वायर है वो खिलाड़ी को डिनोट करता है। उसके अंदर यहाँ पर कुछ अल्फ़ाबेट्स लिखे गए हैं, तो क्वेश्चन क्या है हमारा, हम वो देखते हैं पहले। वे लड़कियां जो खिलाड़ी तो हैं पर प्रशिक्षक प्रशिक्षक नहीं है। वे लड़कियां जो खिलाड़ी तो हैं पर प्रशिक्षक नहीं हैं, हमने वो ऑप्शन बताना है जो उसके लिए सुटेबल है। अब देखिए जो यहाँ पर ए है वो तो सिर्फ और सिर्फ लड़की को रिप्रेजेंट कर रहा है क्योंकि वो सिर्फ ट्रायंगल के ही अंदर है, तो ये ऑप्शन नहीं आ सकता हमारा। सी जो है वो सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर को रिप्रेजेंट करता है, स्क्वायर में आता है तो सिर्फ वो खिलाड़ी को रिप्रेजेंट कर रहा है। एफ बी सिर्फ प्रशिक्षक को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पर जो बी है वो ट्रायंगल में भी आता है और स्क्वायर में भी आता है, बट सर्किल से बाहर है। सर्किल का क्या मतलब है, प्रशिक्षक है। और हमने तो आंसर क्या बताना था, जो खिलाड़ी तो है, लड़की जो है वो खिलाड़ी तो है पर प्रशिक्षक नहीं है, यानी कि सर्किल में वो लेटर नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या आ जाएगा, बी, क्योंकि ये सर्किल से तो बाहर है, खिलाड़ी तो है और लड़की भी है लेकिन प्रशिक्षक नहीं है, तो ऑप्शन क्या है हमारा, बी, यानी कि बी आंसर इसका सही हो जाएगा। तो ये थे हमारे क्वेश्चंस haryana police के लिए। I hope आपको क्लास बहुत पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you friends.